हेलो गैज वेलकम आप लोगों का मैं हूँ असी स्यादो और गैज आज आप लोग टाइटल और थंबलें देख के जानगे होंगे मैं किस टॉपिक पर बात करने वाला हूँ जी हाँ गैज बहुत सारे ऐसे चैनल था जिनका वन येर कंपलीट हो गया ना तो डबरू टी कंपलीट हुआ ना एक हजा सब्सक्राइबर हुए और बहुत ज्यादा मतलब उदास हो जाते हैं कि यार मेरा तो वाइटी पे रहते रहते एक साल हो गये ना तो मेरे सब्सक्राइबर एक हजार हुए परना चारह जार हावर डबू टी हुआ मैं क्या करूं मतलब यूटूब बंद कर दूं या फिर मैं काम करूं या मेरा मोलोग होगा या नहीं होगा इस टाइप पे कुछ सवाल मूं के अंदर आते हैं तो मैं आपको बता दू गाज मैं भी जैसे कि आपको देखो डबू टी और सब्सक्राइबर पिछले 365 डे के जोड़े जाते हैं जैसे कि आपके चैनल को एक साल हो गया एक साल हो गया उसके बाद डबू टी नहीं हुआ तो फिर उसके बाद आपने चार-पांच महीने और वर किया लगबग 15 महीने हो गए आपक अगर आपको 4000 हावर्ड डबू टी मिला है और 1000 सब्सक्राइबर मिले हैं तो आपका चैनल हांड़ेट परसेंट मुन टाइसन होगा जिहां इस मतलब की जिसका एक साल हो गया तो लोग डरे नहीं और अपना वीडियो बनाते रहें बनाते रहें और उनका जो है कि जिस दिन उनका डबू टी कंप्लीट होगा उस दिन से पिछले 365 डे का वो वाई टी स्टूडियूम चेक करेंगे 365 डे पे तो उनका अगर दिखाएगा 365 डे पे कि हाँ 4000 हावर्ड डबू टी मेरा हो गया तू अपलाई कर सकते हैं चारपान दिनों में तो मोन डाजिजन हो जाएगा क अब यूट कि मेरा चरपान दिन हो गया है तो एक साल दो साल तिन साल कोई लिना देना नहीं बस पिछले 356 में आपका डबू टी होना चाहिए तो गाइज मैं इस वीडियो में आपको किलियर गड़ दिया या आप लोग घब रहा है नहीं कि मेरा एक साल हो गया दो साल हो गया डब्लूटी नहीं हुआ तो मेरा चैनल खराब हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं है बस आप वाइटी स्टूडियूम जब भी आपको डब्लूट आपको कुछ भी पूछना हो तो आप लोग मेरे इंस्ट्राग्राम एकाउंट को फालू कर सकते हो इंस्ट्राग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है नाम भी आसी स्यादू सेवल निटेट थी है आप वहां से देखके फालू कर सकते हो अब मेर अब मेरे ख़ता ग्रोस निक हुआ है नाम पालू कर सकते हो दी हैं।